हेलो गाइज, वेलकम टू बानी पापा व्लोग्स तो ये वीडियो मैं लेकर के आए हूँ कुछ ऐसी चीज के लिए जिसे आप लोग भी हैरान होंगे कल मैं गया था मार्किट और मार्किट में कुछ ऐसी चीज मिली बच्पन की याद ताजा हुई तो मैं सोचा इस पर एक वीडियो बनानी चाहिए और आप लोगों को बताना चाहिए कि 2023 में भी ये चीज एवेलेबल है जो कि हम 80s और 90s में खाया करते थे कुछ ऐसी पुरानी कैंडी जो आप सबने लगबग खाई होंगी इसीज को मैं पर्मोट नहीं कर रहा है ना किसी ने पैसे दी है ना रियल मैं कहा रहा हूँ ये एक टोफी का पर्मोशन नहीं है सिर्व एक टोफी है जो हम लोग बच्पन में खाया करते थे जो जिसकी निगाव मुर्पे पड़ी और मैंने उसको ले लिया बिल्कुल ऐसे लगा कि उसी ने मुझे चुना है और मैं उससे ले लूँ तो मैं बात कर रहा हूँ देखो ऐसी टोफी की एक बड़ी मैं माइक लगाता हूँ ये देखो फिर से आप तब आपको दिखाता हूँ ये देखो जल्दी से कमेंड करके बताईए ये देखिए मैं इस चीज की परमोशन नहीं कर रहा हूँ ये एक केंडी है और एक टोफी है जो कि मैंने तो बच्पन में काफी खाई है आप लोगों ने खाई आई या नहीं ये देखिए ये देखिए एक नए तरीके से 2023 में ये देखिए फिर से बनाई गई है ये बच्पन में 80s और 90s में हम लोग खाते थे काफी टेस्टी लगती थी हम लोगों को हम लोगों ने लेकिन उसके 90s के बाद अचानक से ये चीज गाइप हो गए थी और अब देखिए 23 में तो इस नए तरीके से पेश किया गया है ये प्योर वेजिटेरियन का भी इस पे लोगो भी है ये देखिए वेजिटेरियन लोगो ग्रीन साइन और मैनिफैक्टरिंग वगएरा इस पे सब कुछ लिखा हुआ है और मार्किट में एवलेबर है और इसका प्राइस 10 रुपीज है 10 स्टिक्स मिलती है इसमें 10 रुपीज में तो मुझे तो बड़ा मज़ा आया इसको देख करके पुरानी याथे ताजा हो गई आप लोगों को पर को मज़ा आया तो कमेंट करके जरूर करके बताएगा कैसे लगा आपको और ये किन की फोटो है ये जरूर बताएगा ये देखिए फ्लेवर्ड टोफी है ये ये चाचा कंपनी है सिंस 1957 से ये देखिए किन किन ने ये टोफी खाईए कमेंट जरूर करिये था और सिर्व यही मकसद था आप लोगों से शेयर करने का कि ये चीज अभी भी एवेलेबल है जिन जिन बच्पन में ये चीज खाई हुई है तो जरूर जाके मार्किट में एवेलेबल है खाईएगा देखिएगा इस दिवाली एंजोई कीजिएगा तो मिलते नेक्स वीडियो में चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए अगर आपने भी ये चीज ये टोफी आपने खाई है तो लाइक जरूर करके जाईएगा